पुत्तरा घंड की यमुरा घाटी में हालात समाने हुए तो राजधानी देहरादून के विकास नगर शेत्र में माहल तनावबून हो गया यहाँ दो नाबालिक लड़कियों से छेड़ छाड के मामले ने सामपरदाइक रंग ले लिया नाराज हिंदु संगठनों ने विकास नगर बाचार को बंद करवाया हालात यह हो गए कि जब दोनों पक्षों के लोग अचाना कामने सामने आ गए तो पुलिस फोर्स के भी हाथ पाउं भूल गए आखिरकार पुलिस ने मामले को किसी थारा शांत कराया पूरे मामले में DILG SSP ने सामपरता एक माहौल विगारने वालों पर एने से लगाने की चेतावनी दी है उन्होंने हिंदु संगठनों से बाच्वीत कार शांती बनाए रखने के अपील की है कल साम को एक लड़का लड़की का प्रेम परसंग का परक्रण था उसी परक्राण को लेकर के दोनों हिंदू श्वमजा ऐसे थे उसी बात कर लेकर कि एक महले में के भगल में वो कुछ बैट उटना बैटना उसरहा होगा उसे पर कुछ लोगों ने पर्तिकिरा बिद के बाई यहां पर इस तरह के परवार के लोग रह रहे हैं और उसी बात को लेकर के कुछ कहा सोई नहीं होई और उसी के परतिका सुरूब जो है कल रात को फिर आपस में मार पीट एक घटने हुई हैं उन दोना पक्साँ के तरफ से मुगर्वा पंजिगत कर लिया गया है और कल रात को दोना पक्साँ से बात करके मामा सुरू हो गया कि अबर भी सुब्द है कुछ लोग जहें वह बजार बंद के रिकले उन्हें बजारभान के लिए कोई जोड़वस्दी ने करी है उन्होंने रिकॉस किया हाज़ों कि जिसको लोग थीक है जिसने कुछ बंदें करी तो इसमें उनका परतिकर नहीं था अब आपनानमान में व्यक्ति सामाने है हम लोग अलर्ट हैं लेकिन मेरे सभी समधा के लोगों से और पड़ती निवेदेन है कि किरपा करके जो शांपर्दा शौहार्द बिगारने के अनुमत किसी को नहीं है किसी को किसी भी वेक्टिविसेस को कानुन ब्यास्ता को हाथ में लेकर के ब्यास्ता खराब करने के अनुमती नहीं दे जाएगी हां अगर कोई अपराद हुआ है हम ने सभी पक्सों से कहा कि आप पुलिस का वगत कराईए और इसमें बहुत कड़ी से कड़ी कारवाई हम लोगों ने किया है हम लोग कर रहे हैं दरसल देहरादून विकास नगर छेत्र में दो नाबालिगों से छेड़ चाड़ का मामला बुधवार रात को सामने आया था आरोप है कि नाबालिगों से समुदाए विशेश के युब को द्वारा छेड़ चाड़ की गई इससे नाराज लोगों ने आरोपी युबक के घर में घुसकर उससे मार बीट की उस तोरान तो पुलिस ने किसी तरह मामले को सुचा कर दोनों पक्षों को शांत करा दिया था लेकिन गुरुवार सुभा मामले ने फिर दूल पकड़ लिया मैं अपनी डूडी से घर के लिया आ रहा था और मेरी पत्नी माइकेल से आ रही थी फॉस्पिटल जाना था उसको तो रास्ते में जब मेले तो उन्होंने कहां कि आप मेरी सुच्षी में तेल दलवाग निया ये मलुका वाला से और तब तक में हैं रुकी वी हूँ था कि उनको हॉस्पिटल जाना था तो जैसे ही वो रुकी वी ते लगवा साधे साथ वजे कर समय था बाग उन्हें काम करने वाले उस मुश्किन संद्राइक के लोग थे उन्होंने मेरी पत्नी पर असली फक्तिया कि उसके बाद जैसे ही मेरी पत्नी ने विरोध किया तो वह पाइदा उठाकर बाग की तरफ भाग गए उसके बाद मैं तुरंत पहुंचा जब तो तो भाग चुके थे काफी लोग की कठा हुए तो प्रिस द्वारा उनको पकड़ा गया है और क्यों विक में चाता में उचेफटार वाई हो उनके उपक्त नहीं है यह बात के महिला स ट्रक्षा नहीं है क्या है कपड़े फार दिये कि अगर किसी और मांडर कटा आध पूरा हिंदु अनका पाकिस्तान का बड़ा देश का सब यह हो होता तो यह बंद करा रहे हैं बंद करो पाचार असन्या कुप्ता पोलो तु भूश्रा करे हैं अग क्या करता थे हैं प्रि हालाकि सिर्फ मंगलवार को ही महिला से छेट छार की घटना से इतना बवाल नहीं हुआ बचा ये है कि बीते कुछ दिनों में लगातार तीन घटनाएं एक के बाद एक छेट छार की सामने आ चुकी है जिसके चलते ही स्थानी लोगों और हिंदू संगठोनों का गुस्ता फूट पड़ा और मामला इतना पड़ गया कि इलाके में तनाफून हालात बन गए देव भूमी की पवित्रता को जो लोग चाहते हैं ऐसे जो भी सभी हंदूगादी संगठोन है अगर फोड़े समय तक आपने गंभीता के साथ कार्या नहीं किया तो इस परदेश को हम लोग खो देंगे जिस परकार का वाता वरंड कल मुसल्मानों के द्वारा विकासनगर का किया गया यह अत्यंत रामने वाला रोड लाड़ी जंडों के साथ वो थाने के अंदर इस परकार का एक महाल बनाने का प्रियास कर रहे थे वह हिंदू समाज को दबाने के लिए निकले और कभी निकले जबकि हमारी बेटियों को बहला फुसला कर उठाकर ले आ रहे हैं लगातार वहां तीन द्वारदात हो चुकी है डखरानी में होगी विकासनगर में जीवनगर की चैतर में हो चुकी है और लगातार उनके हौसले बुलंद हो रहे हैं क्योंकि कानू पुलिस का काम बिलकुल भी मजबूत नहीं है वही लगातार महिलाओं के साथ हो रही छेड़ चाल की घटनाओं को देखते हुए गुरुवार को हिंदू संगठनों ने एक जुट होते हुए महिलाओं की सुरक्षा का हवाला देते हुए विकासनगर बाजार बंद करने का अहवान किया था जिसका अशार विकासनगर बाजार में भी आया दल्वात की घटना को देखते हुए हमने बजार बंद कर रहा है और हम इसको बजार में लोग आये तो हम इसका समर्दन भी करते हैं क्योंकि जो गलत है उसे गलट खेरा जाए जो सही है चाहे वो किसी धर्म सब्सक्राइब कर देखते हैं अपना बजार बंद करना शुरू कर दिया है और जब तक देखें जैसे कारेवाई चलू रही है सब सक हम बंद रखेंगे इस तिसी पिछले कहीं दिना से मैं देखता आ रहा हूं बहुत जादा खराद चल रहे हैं रोज की रोज एकी बात है कि लड़कियां छेडी जा रही है यह सब क्यों हो रहा है किस प्रक्नेशन से हो रहा है क्या विचार दा रहा है इनोगी क्या सोच रहे हैं तो संज में नहीं आ रहा है वही इस मामले में पुलिस नकंभीरता को देखते हुए मुकत्मा दर्ज कर लिया है और इस्तिती सामाने बनी रहे इसके लिए इलाके में भारी पुलिस बल तैनात किया गया है साथ ही दून वाजियों से शांती विवस्ता बनाये रखने के साथ ही सोहार्ट विगारने वालों के खिलाफ सक्त कारवाई करने की बात कही है